दोस्तों, फूल और पौधे किसको पसंद नहीं आते हैं? सुंदर सुंदर फूलों को देखकर किसका मन नहीं आकर्षित होता है? प्राकृतिक ने हमें बहुत सारे प्लांट्स ऐसे दिए हैं जिसमें फूल वाले प्लांट भी होते हैं, सुंदर सुंदर पत्तियों वाले प्लांट भी होते हैं, बेल वाले प्लांट भी होते हैं जो फूलों से लदे रहते हैं और उनको अपने घर आंगन में अगर हम लगा लें तो हमारे घर की रौनक तो बढ़ती है, आने जाने वालों की नज़र हमारे घर पर ही टिकी रहती है। बहुत सारे ऐसे प्लांट हैं दोस्तों जिसमें वैरायटी वैरायटी के फूल खिलते हैं, खुशबूदार फूल खिलते हैं, कलरफुल पत्तियाँ वाली भी प्लांट होते हैं।
फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ बारह ऐसे प्लांट शेयर करूंगी जो बिल्कुल वाइन और बेल वाली है और जो कि अगर हम ज़मीन में लगाते हैं, रेलिंग पर चढ़ा देते हैं तो वो बहुत ही खूबसूरती से ऊपर चढ़ के और फूलों से भर जाता है, जो कि देखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं। अगर गेट के पास लगा देते हैं तो पूरे गेट को कवर करके फूलों से लद जाते हैं। आने जाने वालों की नज़र हमारे गेट और रेलिंग पर ही टिकी रहती है। तो चलिए वो बारह प्लांट कौन कौन से हैं मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने कामों में मस्त और व्यस्त भी होंगे। बेल वाले प्लांट या फिर vine plants के लिस्ट में सबसे जो पहला प्लांट है दोस्तों वो है मधुमालती का प्लांट। मधुमालती का प्लांट बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। इसके जो फूल होते हैं बहुत ज़्यादा हैवी फ्लावरिंग करते हैं और भर भर के गुच्छे में आते हैं, जो कि देखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं और खूबसूरत के साथ साथ इसमें बहुत ज़्यादा खुशबू भी आती है। अगर हम ज़मीन में लगा के अगर किसी रेलिंग पर, छत के रेलिंग पर चढ़ा देते हैं तो इसकी खूबसूरती देखते बनती है। जब ये फूलों से लद जाता है तो पूरे रेलिंग को कवर कर लेता है। अगर हम गेट के पास लगा देते हैं तो गेट को कवर करके और पूरा फूलों से भर जाता है। जब इसकी खुशबू चारों तरफ फैलती है तो इसके खुशबू से पूरा वातावरण खुशनुमा हो जाता है। तो ये जो प्लांट है बिल्कुल आसानी से लगने वाला प्लांट है और बारिश के दिनों में तो ये भर भर के फूल आते हैं। तो ये प्लांट दोस्तों लगाना बनता है क्योंकि ये बहुत खूबसूरत और खुशबूदार प्लांट है। ये एक vine plants है, इसको बीज से बहुत आसानी से लगाया जा सकता है। तो देखिए मैंने ये अपने नीचे ज़मीन में लगाया है और इसको ऊपर चढ़ाया है ये रेलिंग पर, और रेलिंग पर ये फैल के देखिए कितना ज़्यादा फैल गया है और पूरे ऊपर से नीचे तक फूल ही फूल लदा हुआ है। और दूसरा प्लांट है दोस्तों ये टिकोमा का प्लांट। हालांकि टिकोमा का प्लांट जो होता है वो सभी वाइन नहीं होते हैं, इसके कुछ ही प्लांट जो होते हैं, कुछ ही वैरायटी जो होते हैं वो आ, बेल बेल वाली होती है, यानी vine plants होती है, क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत इसमें फ्लावरिंग होते हैं और जब इसको भी अगर हम गेट के पास चढ़ा देते हैं तो बहुत ऊंचाई तक चढ़ जाता है और ये जब फूल खिलते हैं तो बहुत खुश सुंदर लगता है। या फिर आप गेट के पास लगाएं या फिर रेलिंग पर चढ़ा दीजिए या फिर किसी रस्सी के सहायता से कोई भी आप आर्च बना दे तो उसकी खूबसूरती देखते बनती है। तो ये टिकोमा का प्लांट भी बहुत खूबसूरत है, इसको कटिंग से भी लगा सकते हैं और इसको बीज से भी लगा सकते हैं। तो टिकोमा का प्लांट बहुत खूबसूरत होते हैं और इसमें बहुत सारे कलर भी आते हैं। तो ये प्लांट लगाना बनता है दोस्तों, क्योंकि ये एक vine plants है और हमारे गेट और रेलिंग की। तीसरा प्लांट है दोस्तों ये मोगरा का प्लांट। मोगरा का प्लांट बहुत खूबसूरत होते हैं। देखिए इसमें कितने खूबसूरत बड़े बड़े साइज़ के फूल खिले हुए हैं वाइट कलर के। इसके सिंगल पैटर्न भी होते हैं, डबल पैटर्न भी होते हैं। और ये एक vine plants है और इसकी इसमें खुशबू भी बहुत ज़्यादा आती है। मोगरा का प्लांट को दे देव पर चढ़ाया जाता है, देवीय पुष्प भी इसे कहते हैं। और इसको जब हम गेट के पास लगाते हैं या फिर रेलिंग पर चढ़ाते हैं तो ये पूरे ऊपर तक कवर कर लेता है। मैंने ज़मीन में भी लगाया है और ये इसके लत्तर जो होते हैं ऊपर तक चढ़ जाते हैं, पूरे कवर कर लेता है। जब इसमें वाइट कलर के फूल खिलते हैं तो इसकी खूबसूरती देखते बनती है। और इसके खुशबू खुशबू तो अगर अगल बगल मिल जाए तो ये यहाँ से हटने का मन ही नहीं करता है। और अगला प्लांट है दोस्तों, चौथा प्लांट जो होता है वो बोगनबेलिया का प्लांट है। बोगनबेलिया के प्लांट में बहुत सारे वैरायटी आते हैं, बहुत सारे कलर आते हैं। इसमें देसी वैरायटी और हाइब्रिड वैरायटी दोनों के आते हैं। तो दोनों जो भी कलर आप ले, दोनों वैरायटी में बहुत सारे कलर आते हैं और दोनों वैरायटी के कोई भी आप प्लांट लगाते उसकी खूबसूरती देखते बनती है। ज़्यादातर इसको गेट के पास ही दिखाई देता है दोस्तों, क्योंकि ये गेट पर अगर हम लगा देते हैं तो पूरे गेट को कवर कर देता है। इसमें बहुत सारे कलर आते हैं, अगर रंग बिरंगा कलर हम गेट के पास लगा देते हैं तो गेट की खूबसूरती बढ़ जाती है। हम आने जाने वाले की नज़र हमारे गेट पर ही टिकी रहती है। हालांकि इसमें खुशबू नहीं आती है, लेकिन जो इसके फूल होते हैं बहुत सुंदर गुच्छे में फूल खिलते हैं। तो ये देखिए, ये मेरा देसी वैरायटी है, इसके हाइब्रिड वैरायटी भी होते हैं। तो देसी वैरायटी हो फिर हाइब्रिड वैरायटी, कोई भी प्लांट, बोगनबेलिया का प्लांट बहुत अच्छा है। ये एक vine plants है और ये कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। तो अभी बारिश के दिनों में बहुत ही आसान है, कटिंग से ढेर सारे प्लांट बना सकते हैं और इसको गमले में भी लगा सकते हैं, इसके कोई आर्च भी बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने गमले में लगाया है और ये बारह इंच के गमले में है। इसको ज़्यादातर बड़े गमले में ही लगाए, अगर गमले में लगा रहे हैं तो बड़े साइज़ के गमले ले, क्योंकि ये जो प्लांट होता है ये बहुत लंबाई तक जाता है। तो इसको अभी आप ज़रूर लगाएं अपने घर में। और पांचवा प्लांट है दोस्तों ये आलामंडा का प्लांट। आलामंडा का प्लांट वेल वाला तो नहीं है, लेकिन इसकी हाइट इतनी ऊंचाई जाती है कि इसको हम कोई भी शेप दे सकते हैं। और ऊपर तक जब ये चढ़ जाता है तो गेट के पास इतने बड़े बड़े साइज़ के जब फूल खिलते हैं तो इसकी खूबसूरती देखते बनती है। इसमें भी बहुत सारे कलर आते हैं दोस्तों। देखिए ये मेरा पिंक कलर का है, इसके एक वाइट कलर के भी हैं, दोनों मेरे पास हैं और दोनों इतने बड़े बड़े फूल खिलते हैं जो कि देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। और इसको भी दोस्तों कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं और ये बहुत हाइट तक जाता है, इसलिए इसे एक vine plants ही कहते हैं। छठा प्लांट है दोस्तों साइप्रस वाइन। इसके जो फूल होते हैं बहुत ही खूबसूरत कलर, बहुत सारे कलर में भी आते हैं और जितने खूबसूरत इसके फूल होते हैं उतने ही खूबसूरत इसकी पत्तियाँ होती है। बहुत पतली पतली, देखने में बहुत ही बेहद खूबसूरत लगती है इसकी पत्तियाँ और फूल। और ये बिल्कुल झाड़ जैसा होता है और ये बहुत ही ऊंचाई तक चढ़ के बहुत झाड़नुमा बन जाता है। तो ये प्लांट भी बहुत अच्छा है दोस्तों, vine plants.
सातवां प्लांट है दोस्तों ये कृष्ण कमल का प्लांट, इसे कौरव प्लांट भी कहते हैं और इसे राखी बेल भी कहते हैं। तो ये प्लांट एक बेल रूपी प्लांट है जो कि हम कोई भी आर्च बना सकते हैं, दीवार पर चढ़ा सकते हैं। और इसके फूल देखिए कितने खूबसूरत निकलते हैं। तो इसमें मैंने दो तीन कलर के इसमें देखे हैं, वाइट कलर के, पिंक कलर के और ये पर्पल ब्लू शेड में है। तो इस तरह के फूल इसके होते हैं बड़े बड़े साइज़ के। और इसके जो फ्लावर होते हैं ये एक दिन रहते हैं, देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। इसकी भी पत्तियाँ बहुत खूबसूरत होती है और ये बहुत ऊंचाई तक चढ़ जाता है। एक बेल रूपी प्लांट है जो कि बहुत ऊंचाई तक चढ़ के आपको रेलिंग पर चढ़ जाता है, गेट पर चढ़ जाता है, जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है इसके फूल। ये देवीय प्लांट है दोस्तों, इसके फूल देवों को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो ये प्लांट भी आप अभी बरसात के दिनों में लगा सकते हैं, बहुत आसानी से लग जाती है। कटिंग से मैंने नहीं लगाया है ये प्लांट, तो मुझे नहीं पता है कि ये कटिंग से लगता है कि नहीं, लेकिन ये जो प्लांट है ये एक vine plants है जो कि देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है और इसको आर्च भी हम बना सकते हैं। आठवां प्लांट है दोस्तों ये मॉर्निंग ग्लोरी। इसके जो फूल होते हैं बहुत ही खूबसूरत, बड़े बड़े कनेल जैसा फूल होता है, लेकिन इसके जो कलर होते हैं पर्पल शेड में, पिंक शेड में, ब्लू शेड में, वाइट में, इस तरह के आते हैं। और ये एक बेल रूपी प्लांट है जो कि आ, किसी भी चीज़ से इसको ऊंचाई पर चढ़ा सकते हैं, इसको आर्च भी बना सकते हैं। तो ये भी बहुत खूबसूरत है और इसके जो फ्लावर होते हैं वो सुबह सुबह आठ बजे तक खिलते हैं। और अगला प्लांट है
अगला प्लांट जो दोस्तों है वो हमारा बेल वाला अलमांडा है। येलो कलर के इसमें फूल खिलते हैं, बहुत ही खूबसूरत कनेल जैसे बड़े बड़े साइज़ के फूल खिलते हैं और इसकी जो खूबसूरती है फूलों की देखते बनती है। इसे अभी बारिश के दिनों में बहुत आसानी से नर्सरी से हम ले सकते हैं, क्योंकि इस बहुत आसानी से ये मिल जाता है बारिश के दिनों में और बारिश के दिनों में बहुत हैवी फ्लावरिंग करता है। तो चाहे आप इसे गमले में लगाएं या फिर ज़मीन में, अगर गमले में भी लगा रहे हैं तो किसी चीज़ पर आप चढ़ा दे रहे हैं तो वो बहुत आसानी से ऊपर तक चढ़ जाता है और जब फूल खिलता है तो बहुत ही हैवी फूल खिलता है। यहाँ पर देखिए मैंने दस बारह इंच के गमले में लगाया है और इसको एक पाइप के सहारे मैंने देखिए ऊपर तक ये चढ़ गया है और ऊपर ये जाके जब फूल खिलता है तो इसकी खूबसूरती देखते बनती है। तो इसे रस्सी से बांध के हम कोई आर्च भी बना सकते हैं। इसकी आर्च भी बहुत खूबसूरत लगती है। गेट के पास अगर हम लगा रहे हैं तो गेट पर भी ये पूरे कवर कर लेता है और गेट की खूबसूरती को बढ़ा देता है। देखिए कितना खूबसूरत इसमें फूल खिल रहा है। तो इसे कहीं भी लगाए, गमले में लगाए या फिर ज़मीन में, ये जहाँ भी रहेगा ये पूरे ऊपर तक चढ़ के पूरे हर जगह को कवर कर लेता है। और येलो कलर के जब इसमें फूल खिलते हैं तो इसकी खूबसूरती बहुत बढ़ जाती है। तो आने जाने वाले नज़र की गेट पर ही टिकी रहती है, हमारे रेलिंग पर ही रहती है। तो इस प्लांट को भी लगाना बनता है दोस्तों। बारिश के दिनों में बहुत आसानी से ये मिल जाता है हमारा प्लांट और बहुत जल्दी लग जाता है, कटिंग से भी तैयार हो जाता है। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों हमारा ये अपराजिता का प्लांट। अपराजिता का प्लांट भी बहुत शुभ प्लांट है। ये विष्णु भगवान और शंकर भगवान का बहुत प्रिय प्लांट है। इसको देव पुष्प भी कहते हैं। बहुत ही खूबसूरत फूल होते हैं इसके, और इसमें वाइट कलर के भी फूल आते हैं और ये ब्लू कलर के, पर्पल कलर के भी आते हैं। मेरे पास ये ब्लू कलर के हैं और इसमें बहुत खूबसूरत फूल खिलते हैं। और देखिए मैंने इसमें इसको भी आर्च के सहारे अभी चढ़ा दिया है। तो ये भी आप गमले में लगा सकते हैं। एक बार लगाने के बाद आपको फिर लाने की जरूरत नहीं रहती है। और यहाँ पर देखिए मैंने ये लोहे के रड से आर्च बनाया है, उस पर मैंने कवर किया है और कवर करने के बाद जब ये पूरा ढक जाता है तो बहुत खूबसूरत लगता है जब इसमें फूल खिलते हैं। इस इसमें बीज आते हैं जो कि अभी हम बारिश के दिन में, अभी तो हमारे एक भी बीज नहीं इसमें है, लेकिन इसमें बीज बनते हैं तो अभी एक महीने बाद हम लगाएंगे तो ये बीज से भी ढेर सारे प्लांट बन जाते हैं। तो दो गमलों को जोड़ के मैंने ये आर्च तैयार किया है और दोनों गमलों पर ये देखिए दो प्लांट लगाया है, एक इस साइड से और एक दूसरे साइड से, और ये कितना घना हो गया है। तो इस तरह से बहुत ही घना प्लांट हो जाता है दोस्तों। और ये कहीं भी आप चढ़ाएँ रस्सी के सहारे या फिर दीवार पर, तो ये बहुत ज़्यादा हैवी फ्लावरिंग करने लगता है। तो ये प्लांट भी लगाना बनता है।
अगला येलो बेल टिकोमा ग्यारहवां प्लांट जो है वो है येलो बेल टिकोमा। इसके फूल बहुत ही खूबसूरत येलो कलर के होते हैं और बहुत बंचेस में इसके फूल खिलते हैं, गुच्छे में फूल खिलते हैं। और एक बार ये फूल खिलता है तो बहुत दिनों तक रहता है, टिके रहता है। और इसकी हाइट बहुत ज़्यादा ऊंचाई तक चढ़ जाती है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा vine plants तो नहीं है, लेकिन इसकी हाइट इतनी ज़्यादा जाती है कि हम इसको एक शेप दे सकते हैं। एक दीवार के सहारे चढ़ा के आप ऊपर तक चढ़ा सकते हैं, अगर गेट के पास चढ़ा सकते हैं और इसको फोल्ड कर दे गेट के पास तो ये आसानी से मुड़ जाता है और कोई भी आर्च का शेप ले सकता है, जिसे कि हम कोई भी आर्च बना सकते हैं। इतनी ऊंचाई तक जाता है कि अगर आप रेलिंग पर भी चढ़ा रहे हैं तो वो चढ़ जाता है। तो अगर हम गेट के पास लगाते हैं तो ये बहुत खूबसूरत लगता है। जब इसमें फूल खिलते हैं तो देखने वालों की नज़र ठहर सी जाती है। तो ये प्लांट ज़रूर लगाए दोस्तों अपने गेट के पास। अगर गेट के पास ज़मीन अगर है तो ये बहुत खूबसूरत प्लांट है लगाने के लिए। वैसे तो ये गमले में भी लग जाता है। यहाँ पर देखिए मैंने गमले में लगाया है, बहुत खूबसूरत प्लांट खिला हुआ है। और मैंने नीचे भी ज़मीन में लगाया है जो कि बहुत ही ऊंचाई तक मेरा ये प्लांट चला गया है। तो ये चाहे आप ज़मीन में लगाए या गमले में, दोनों में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है और बहुत हाइट तक चला जाता है। अगला और लास्ट प्लांट है दोस्तों ये मांडावेलिया का प्लांट, ये जो कि बहुत ही खूबसूरत इसके पिंक कलर के फूल खिलते हैं। और ये भी एक vine plants है जिसको हम बहुत ही आसानी से अगर ज़मीन में लगा रहे हैं तो इसको हम गेट पर चढ़ा रहे हैं तो फूल तो इसके बहुत खूबसूरत लगते हैं। साथ में पूरा फूलों से ये हमारा गेट कवर कर देता है। इसके जो फूल होते हैं वो हिबिस्कस के जैसे बड़े बड़े साइज़ के फूल खिलते हैं और इसे अलमांडा के जैसे भी फूल इसके लगते हैं। तो ये फूल भी बहुत बड़े बड़े साइज़ के होता है और बहुत ज़्यादा हैवी फ्लावरिंग करता है। बारिश के दिनों में तो ये बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। तो इसे आप अभी नर्सरी से ले सकते हैं, बहुत आसानी से मिल जाता है। गेट के पास लगा रहे हैं तो गेट को कवर कर लेता है और ऊपर तक रेलिंग पर चढ़ के हमारे पूरे रेलिंग में फूल ही फूल दिखते हैं पिंक कलर के, चाहे जो भी कलर इसके हो। मेरे पास ये पिंक कलर के हैं और ये बहुत ही छोटे छोटे में भी बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है।
तो ये प्लांट ज़रूर लगाए दोस्तों, देखने में बहुत खूबसूरत है। थोड़े कॉस्टली प्लांट है ये, क्योंकि इसकी जो प्राइस है वो तीन साढ़े तीन सौ में मैंने ख़रीदा था। तो ये प्लांट एक बार लाने के बाद इसको आप हमेशा ये परमानेंट प्लांट बन जाता है, फिर कभी लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये एक vine plants है और इसको आसानी से हम लगा सकते हैं। इस तरह दोस्तों मैंने बारह प्लांट आप लोग के साथ शेयर की, जो कि vine plants है, बेल वाले plants है। किसी भी गेट और दीवार पर चढ़ाकर इसकी खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं, अपने घर की रौनक बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा बेल आइकन घंटी के साथ, और एक कमेंट जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने कामों में व्यस्त रहें। बाय दोस्तों।